हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है स्टडी विद Rudra. जी हाँ दोस्तों, अगर आप पहली बार मेरे चैनल को विज़िट कर रहे हैं, देख रहे हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरा चैनल और बेल आइकन दबाना मत भूलिए, जिससे लेटेस्ट अपडेटेड वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुँच सके। दोस्तों, मैं फेक वीडियो नहीं बनाता, ठीक है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की जो कार्रवाई कोर्ट में चल रही है उसकी लेटेस्ट अपडेट में प्रोवाइड कराता है। तो मेरा एक वीडियो शाम को कोर्ट ख़त्म होते ही उसकी पूरी आ जाता है डिटेल, ठीक है। तो मैं फेक न्यूज़ नहीं देता। बहुत लोग कहते हैं आप फेक डालते हैं। यूट्यूब पर कई वीडियो डालते हैं, उनके थंबनेल पर लिखा होता है फैसला आ गया, फैसला आ गया, इतनी कट ऑफ, इतनी कट ऑफ। मैं वैसे वीडियो नहीं डालता दोस्तों, मैं करेक्ट न्यूज़ डालता हूँ, इसलिए आपको देखना बहुत ज़रूरी रहता है, क्योंकि यह भविष्य का आपके सवाल है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती ये आपके भविष्य के लिए है, ठीक है। आपका एक करियर बना सकती हैं, इसका फैसला आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो इसके जो मुख्य, ये कोर्ट में जाने का इसका मुख्य आधार है कि इसकी कट ऑफ और अंक, ठीक है। कुछ लोग कह रहे हैं कि कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई है, इसे कम करना चाहिए। पिछली कट ऑफ चालीस पैंतालीस थी, इस बार साठ पैंसठ है। ये जो है ये विवाद काफ़ी लंबा इसको खींच रहा है, ठीक है। और जो इसकी शिक्षक भर्ती में जो गुट है वो काफ़ी गुटों में विभाजित हो गया है। ये उनहत्तर हज़ार शिक्षक शिक्षक विद्यार्थियों के छोटे-छोटे गुटों में विभाजित हो गया। एक आपका शिक्षा मित्र, एक आपका पेपर लीक करने वाला मैटर जो रद्द करना चाहते हैं, पेपर रद्द और पेपर लीक वाला, और साठ पैंसठ कट ऑफ का समर्थन करने वाले, साठ पैंसठ कट ऑफ का समर्थन नहीं करने वाले, चालीस पैंतालीस का समर्थन करने वाले, चालीस पैंतालीस का नहीं समर्थन करने वाले, ये सब कई गुटों में विभाजित हो गए। इसका राजनीतिक लाभ कोई ना कोई पार्टी उठा रही है, ठीक है। कल जो आज जी सुनवाई हुई है, इस कोर्ट जज साहब के द्वारा सकारात्मक सुनवाई हुई है। मुझे लग रहा है कि फैसला बहुत जल्द आ जाएगा, ठीक है। फरवरी में ही मुझे लग रहा है आपका फाइनल हो जाएगा, क्योंकि जज साहब ने दो पंद्रह पी एम का टाइम और चार बजे तक रहता था, लेकिन कल जज साहब ने दस पंद्रह का टाइम दिया हुआ है, यानी कल काफ़ी टाइम है, सुनवाई होगी। कोर्ट तेईस केस इक्कीस ई में क्या हुआ आज मैं वो बताऊंगा, ठीक है। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। चलिए देखते हैं। अभी कोर्ट नहीं बैठी है। आगे जज साहब, ये सुबह का, ये जब केस लगा था तब का कोर्ट तेईस केस नंबर इक्कीस ई स्टार्ट हो गया। आज जो है शिक्षा मित्रों का पक्ष रखा गया है। शिक्षा मित्रों की तरफ से जो रिजवान अंसारी हैं, उनके जो उपेंद्र मिश्रा जी हैं, जो वकील साहब हैं, उनके द्वारा से उपेंद्र नाथ मिश्रा आगे बहस कर रहे हैं। उसके बाद एच एन सिंह बहस करेंगे। लगातार अधिवक्ता पक्ष रखते हुए कोर्ट में ज़बरदस्त बहस चल रही है।
मेरा कहना यह है जो वकील है वो कोशिश करें कि जल्द से जल्द ये याचिकाओं या फिर उनका निपटारा हो, जिससे भर्तियाँ रुके ना हो, तुरंत हो जाएँ। ठीक है, डेट पर डेट, डेट पर डेट, एक सनी देओल साहब का एक डायलॉग है, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, फिर तारीख ही तो मिलेगी, फिर और कुछ नहीं मिलेगा, सीधी सी बात। ठीक है, तो वही कहता हूँ जल्दी इसकी नियुक्तियाँ मिले विद्यार्थियों को, वो काम पर झुके, काम पर लगे और उत्तर प्रदेश का भविष्य उज्जवल करें। चलिए आगे शुरू करते हैं। तो बात हो गई fire brigade advocate Upendra Mishra साहब की धुरंधर बहस शुरू। कल से आगे 25 जुलाई के आर्डर पर जोरदार बहस करते हुए उपेंद्र नाथ मिश्रा जी कोर्ट को समझाते हुए मिनिमम क्वालिफिकेशन टीटी, यहाँ पे जिक्र किया गया है मिनिमम क्वालिफिकेशन टीटी का। ठीक है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। ठीक है, लेकिन सरकार ज़बरदस्ती परीक्षा थोप दिया। सुप्रीम कोर्ट का हवाला देते हुए शिक्षा मित्रों का शानदार पक्ष रखते हुए, शिक्षा मित्रों मित्रों का मजबूती से पक्ष रखते हुए अधिवक्ता उपेंद्रनाथ मिश्रा जी। जज साहब पूरी सहमत दर्शा रहे हैं। जज साहब दोनों पक्षों को सुनेंगे, उसके बाद उनका निर्णय होगा। ठीक है, किसमें ज़्यादा मजबूती है, किसमें ज़्यादा रचनात्मक बात है, किसमें रचनात्मक बात नहीं है, सब सारी बात वो सुनेंगे। वो बहुत ही माइंडेड पर्सन, उन्होंने कई परीक्षाएं दी होंगी, कई उन्होंने तर्क, कई निर्णय दिए होंगे, कई जज के कोर्ट के माध्यम से उन्होंने फैसले सुनाए होंगे। इसी आधार पे वो करेंगे कि क्या उचित रहेगा, बच्चों का भविष्य ना खराब हो। भविष्य का बच्चों को बच्चों का भविष्य खराब करना होता तो परीक्षा कब की रद्द करा चुके होते। उन्होंने अपने भाषण में कहा कि हमें परीक्षा रद्द नहीं, उससे बच्चों का भविष्य खराब हो जाएगा, वरना परीक्षा में रद्द करा देता, ये कहा था उन्होंने। ठीक है, जोरदार बहस करते हुए उपेंद्र नाथ मिश्रा जी कोर्ट को समझाते हुए मिनिमम क्वालिफिकेशन टीटी। ठीक है, जज साहब पूरी तरह से सहमति दर्शा रहे हैं, यानी कि शिक्षा मित्रों की तरफ से वो उनकी बात सुन रहे हैं आराम से। ठीक है, जोरदार बहस करते हुए उपेंद्र नाथ मिश्रा जी कोर्ट को समझाते हुए मिनिमम क्वालिफिकेशन, लेकिन सरकार जबरदस्ती थोप दिया। सुप्रीम कोर्ट का हवाला देते हुए शिक्षा मित्रों का शानदार पक्ष रखते हुए अगली तारीख छः फरवरी, ठीक है, दस पंद्रह सुबह का टाइम दिया गया है। ठीक है, अच्छी जोरदार बहस होगी। मैं तो को आशा करता हूँ कल कोई ना कोई या फिर भर्ती पर स्टे हटे या फिर कोई ना कोई फैसला आए। ठीक है, ये आपके लिए सबसे उचित होगा। मैं चाहता हूँ इलेक्शन से पहले इन भर्तियों को क्लियर कर दिया जाए। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश सभी कर रहे हैं कि इन भर्तियों को ज़्यादा से ज़्यादा क्लियर कर दिया जाए, जिसमें सरकार का एक मोटी एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट सबके सामने एक दिखाई पड़े। ठीक है दोस्तों, आपको वीडियो मेरा कैसा लगा ज़रूर कमेंट के माध्यम बताइए। जय हिंद, जय भारत।